हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम करता हूँ आपको आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम मोहम्मद फ़हद। आज की डिस्कशन का टॉपिक है blood. So let's start it. Blood is called a liquid connective tissue. Why it is called a connective tissue? Number one, because blood is circulated throughout the body due to pumping action of the heart. Number two, it carries different materials, nutrients and gases from one part of the body to the another. So in this way it connects different tissues and organs. So that is why blood is a connective tissue. Blood basically दो मेजर कंपोनेंट्स पर बेस करता है। नंबर वन प्लाज्मा, जिसे हम blood plasma कहते हैं, जो कि टोटल blood में 55% कंस्टिट्यूट करता है, जो कि blood का लिक्विड पोर्शन होता है। 90 टू 92% वाटर पर बेस करता है प्लाज्मा। उसके अलावा 8.5% सोल्यूट्स होते हैं जिनमें प्रोटीन्स शामिल हैं, electrolytes, nutrients, gases, metabolic waste शामिल हैं। Blood cells 45% टोटल blood में कंस्टिट्यूट करते हैं, जिनमें डब्ल्यू बी सीज, आर बी सीज और सेल फ्रेगमेंट्स जिन्हें हम platelets कहते हैं। इनको हम फर्दर डिटेल में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। इससे पहले एक ब्रांच है जिसका नाम है hematology. हिमा या फिर हिमेटो का मतलब होता है blood, लॉजी ब्रांच या फिर स्टडी हो। So it is a branch of science जो कि blood की स्टडी को डील करती है। उसके अलावा blood फॉर्मिंग टिश्यूज़ को डील करती है। Blood फॉर्मिंग टिश्यूज़ क्या होते हैं? बोन मैरो। बोन मैरो भी एक blood फॉर्मिंग टिश्यू है। इसमें मोस्टली जो blood सेल्स हैं इनकी फॉर्मेशन बोन मैरो में होती है। तो इस प्रोसेस को, इस फॉर्मेशन को हम हीमोपोइसिस बोलते हैं। Bone marrow basically spongy structure है, स्पॉन्जी टिश्यू है in the middle of the certain bones. उसके अलावा blood डिसऑर्डर्स को डील करती है, फॉर एग्जांपल ल्यूकीमिया, हीमोफीलिया, उसके अलावा blood कैंसर में शामिल है। Functions of blood. Blood के तीन मेजर फंक्शंस हैं। Number one transportation, number two regulation, number three protection. Number one, it transports oxygen from the lungs to the cells of the body. उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड को भी ये कैरी करता है from the body cells to the lungs for the exhalation. उसके अलावा ये न्यूट्रिएंट्स को कैरी करता है फ्रॉम द जीआई ट्रैक्ट या फिर gastro intestinal tract to the body cells. Hormones को भी कैरी करता है from the endocrine glands to the body cells. Heat और वेस्ट को ये ट्रांसपोर्ट करता है टू दी लंग्स, किडनीज और स्किन को for the elimination from the body. उसके अलावा blood रेगुलेट करता है पीएच को थ्रू बफर्स। बफर्स क्या होते हैं? केमिकल्स होते हैं जो कि कन्वर्ट करते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड्स को या फिर बेसिस को into weak ones. Body temperature को रेगुलेट करता है और वाटर कंटेंट ऑफ सेल्स को भी ये रेगुलेट करता है। नंबर थ्री।
ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है blood against the blood loss through clotting, ठीक है। blood लॉस को रोकने के लिए क्लोट फॉर्मेशन बनाता है। क्लोट क्या होते हैं? थ्रोम्बस फॉर्मेशन, ताकि वो blood ब्लीडिंग कम से कम हो। उसके अलावा डिजीज़ के खिलाफ ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है थ्रू फैगोसाइटोसिस। फैगोसाइटोसिस एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जो फॉरेन ऑर्गेनिज्म या फिर पार्टिकल्स होते हैं उनके अनगल्फन अनगल्फ हो जाते हैं या फिर इंजेशन होती है, ठीक है। उनमें बैक्टीरिया शामिल है, वायरसेस शामिल है, through phagocytic white blood cells and proteins such as antibodies, interferons and complement. तो बेसिकली प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है against diseases. Components of blood, blood के दो मेजर पोर्शंस हैं, blood plasma जो कि watery liquid extra cellular matrix है जिनमें डिसॉल्व सब्सटेंसेस है, ठीक है। Blood plasma basically clear straw coloured एक वाटरी फ्लूइड है जिसमें 90 टू 92% वाटर होता है। उसके अलावा सोल्यूट्स होते हैं जिनमें प्रोटीन शामिल है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं जिनमें सेल्स हैं। सेल्स कौन से हैं? डब्ल्यू बी सीज जिन्हें हम leukocytes बोलते हैं, आर बी सीज जिन्हें हम erythrocytes कहते हैं। उसके अलावा सेल फ्रेगमेंट्स होते हैं जो platelets होते हैं या फिर thrombocytes होते हैं। कहते हैं if a sample of blood is centrifuged in a small glass tube, कहते हैं अगर हम blood को सेंट्रीफ्यूज करें in a small glass tube, centrifugation basically है क्या? ये एक टेक्निक है सेपरेट करने के लिए different components of a liquid, ठीक है, according to its size, shape, density, viscosity. तो जो सेल्स होते हैं जो मोर डेंस होते हैं वो बैठ जाते हैं to the bottom of the tube, जिनमें आरबीसीज या फिर डब्ल्यूबीसीज शामिल है। जबकि जो प्लाज्मा है वो लेस डेंस है क्योंकि इसमें पानी मौजूद होता है, वाटर होता है, तो ये क्या करता है, it forms a layer on the top. आप ये देख सकते हैं प्लाज्मा है, ये ऊपर लेयर बना देता है on the top of the tube, और जो erythrocytes हैं वो बॉटम में जाके सिंक हो जाते हैं, ठीक है, इसके through through a technique of the centrifugation. जबकि leukocytes हैं ये मिड में आ जाते हैं, ठीक है। प्लाज्मा टोटल blood में 55% कंस्टिट्यूट करते हैं, जबकि erythrocytes 45% टोटल blood में कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, जबकि leukocytes जिन्हें हम डब्ल्यू बी सीज बोलते हैं ये लेस देन 1% कंस्टिट्यूट करते हैं, जिनमें platelets भी शामिल है। blood plasma कहते हैं जब हम फॉर्म्ड एलिमेंट्स को, डब्ल्यू बी सीज को और आर बी सीज को रिमूव करते हैं from blood, a straw coloured liquid portion बच जाता है जिसे हम blood plasma बोलते हैं, ठीक है। प्लाज्मा बेसिकली वाटर है 91.5%, जिसमें एट उसके अलावा 8.5% सोल्यूट्स हैं, ठीक है, जिनमें 7% बाय वेट प्रोटीन्स शामिल, ठीक है। प्रोटीन्स की फॉर्मेशन कौन करता है? हिपाटोसाइट्स या फिर लिवर सेल्स जिन्हें हम बोलते हैं, ठीक है। ये इनकी सिंथेसाइज करते हैं प्लाज्मा प्रोटीन्स की, जिनमें एल्ब्यूमिन शामिल है जो कि इस 7% का 54% कंट्रीब्यूट करता है। ग्लोब्यूलिन्स 38%, फाइब्रिनोजिन 7%, ठीक है।
सम blood सेल्स डेवलप हो जाते हैं इनटू प्लाज्मा सेल्स, ठीक है, डैट प्रोड्यूस ग्लोब्यूलिन्स, जिसे हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये इम्यून सिस्टम में पार्टिसिपेट करते हैं, प्रोटेक्शन करते हैं अगेंस्ट दी डिजीजेस। इन्हें हम एंटीबॉडीज भी कहते हैं क्योंकि ये एंटीजन के खिलाफ ये फाइट करती है, because they are produce during the certain immune responses, इसलिए हम इनको इम्यूनोग्लोबुलिन्स कहते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट्स, फॉर्म्ड एलिमेंट्स में RBC शामिल हैं, WBC शामिल है जिन्हें हम leukocytes कहते हैं, ठीक है। अब WBC को हम फर्दर क्लासीफाई करते हैं on the basis of granules, ठीक है, into granular leukocytes and agranular leukocytes. जो ग्रैन्युलर leukocytes होते हैं इनमें ग्रैन्यूल्स मौजूद होते हैं जो कि बेसिकली टीनी सैक्स होते हैं या फिर सीड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है। जो ए ग्रैन्युलर होता है, ए का मतलब होता है नॉट, यानी कि नॉन ग्रैन्युलर, इनमें ग्रैन्यूल्स मौजूद नहीं होते, ठीक है। अब जो granular leukocytes होते हैं बेसिकली जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो क्लियर होते हैं, नजर नहीं आ रहे होते, ठीक है। अब क्या होता है कि आफ्टर स्टेनिंग जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो विजिबल हो जाते हैं under the light microscope after the procedure of staining. तो granular leukocytes के फर्दर टाइप्स है तीन, न्यूट्रोफिल्स, eosinophils, basophils. इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक granular leukocytes, इनमें ग्रैन्यूल्स तो मौजूद होते नहीं है, इसलिए वो विजिबल नहीं होते, नहीं होते under a light microscope after staining. दो टाइप्स हैं, T and B lymphocytes and natural killer cells, monocytes भी इसी की टाइप। Platelets या फिर thrombocytes, ये भी फॉर्म्ड एलिमेंट्स में आता है, ये सेल फ्रेगमेंट्स होते हैं बेसिकली। RBCs को हम erythrocytes कहते हैं, बेसिकली ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन होती है इसमें RBCs में, जिसे हम हीमोग्लोबिन बोलते हैं। ये ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को कैरी करती है। ये एक बेसिकली पिगमेंटेड प्रोटीन है जो कि होल blood को रेड कलर देता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हीमोग्लोबिन है यही बेसिकली, अ, पूरे होल blood को रेड कलर देता है। अब हेल्दी अडल्ट मेल में 5.4 मिलियन RBCs मौजूद होते हैं पर माइक्रोलीटर ऑफ blood, जबकि हेल्दी अडल्ट फीमेल में 4.8 मिलियन RBCs मौजूद होते हैं पर माइक्रोलीटर ऑफ blood. अब वन ड्रॉप ऑफ blood जो है वो बराबर होता है, इज इक्वल टू होता है 50 माइक्रोलीटर, ठीक है। अब जो RBCs है उनमें न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता, it means RBCs can't divide, RBCs divide नहीं हो सकते, ठीक है। RBCs का लाइफ स्पैन है 120 डेज, उसके बाद RBCs की डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। इसीलिए to maintain normal numbers of RBCs, new mature cells must enter the circulation at the astonishing rate of at least 2 million per second to maintain the balance of the equally high rate of RBC destruction, ठीक है। RBC destruction के रेट को इक्वल करने के लिए, बैलेंस करने के लिए न्यू, अ, मैच्योर या न्यू फॉर्मिंग सेल्स को एंटर होना चाहिए सर्कुलेशन पे इस रेट पर 2 मिलियन पर सेकेंड।
RBC के नोट में क्या है, ये बेसिकली बाई कनकेव डिस्क है, ठीक है। ये इनवर्ड कर्व इनवर्ड होते हैं, ठीक है। इनका जो सेंटर है उसमें वॉल्यूम कम होता है with a diameter of seven to eight micrometer. Mature RBC का जो स्ट्रक्चर है वो सिंपल है। इनकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है RBC में, उनमें ग्लाइकोलिपिड्स मौजूद होते हैं जो बेसिकली एंटीजन्स होते हैं और वेरियस blood ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करते हैं या फिर अकाउंट करते हैं, ठीक है। For example ABO blood group system, RH blood group system, ठीक है। RBCs में न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता, ऑर्गेनेलिज भी नहीं होती, इसी वजह से ये रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे होते, ठीक है, और ना ही वो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को कैरी ऑन कर पाते। RBCs कभी कभार एडहेयर हो जाते हैं, ज्वाइन हो जाते हैं to one another at their broader surfaces and this arrangement which resembles a pile of stacked coins, ठीक है, is called rouleaux, ठीक है। बेसिकली हमें ऐसा होता है कि हमें दिख रहा होता है जैसे पाइल ऑफ स्टैक्ड कॉइन्स, यानी कि कॉइन्स का एक ग्रुप पड़ा हुआ है, ठीक है। इस फॉर्मेशन को हम कहते हैं rouleaux फॉर्मेशन। ये फॉर्मेशन क्यों होती है? Due to the increase level of plasma protein fibrinogen, उसके लेवल के इंक्रीज होने की वजह से rouleaux फॉर्मेशन होती है। ये बेसिकली इन्फेक्शन या फिर blood कैंसर को आइडेंटिफाई कर रहा होता है। फंक्शंस के RBC के, RBC में प्रोटीन होती है हीमोग्लोबिन जो कि ऑक्सीजन कैरी करती है from the lungs to the all parts of the body cells, ठीक है। उसके अलावा कहते हैं ट्रांसपोर्टिंग ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करने के अलावा हीमोग्लोबिन का जो play also plays a role in the regulation of blood flow and blood pressure. कैसे? हीमोग्लोबिन एक्चुअली नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज करती है जो कि वैसोडाइलेशन कॉज करता है, blood वेसल डायलेट करती है जिसकी वजह से blood इजीली सर्कुलेट करते हैं, ठीक है, blood फ्लो इंक्रीज हो जाता है। RBC का जो लाइफ साइकिल है वो 120 डेज होता है, उसके बाद RBC डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं। wbc anatomy, WBC अब leukocytes बेसिकली इसमें न्यूक्लियस होता है और full complement of other organelles भी मौजूद होते हैं, लेकिन इसमें हीमोग्लोबिन नहीं होता, ठीक है। RBC में न्यूक्लियस नहीं होता लेकिन WBC में न्यूक्लियस होता है, ठीक है। और WBC को हम क्लासीफाई करते हैं ग्रैन्युलर और ए ग्रैन्युलर में, depending on whether they contain cytoplasmic vesicle, जिसे हम ग्रैन्यूल्स बोलते हैं, ठीक है। After they are made visible, visible हो जाते हैं after the process of staining, जब हम इसको व्यू करते हैं through a light microscope. Granular leukocytes के टाइप्स है न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स और basophils, जबकि ए ग्रैन्युलर leukocytes में lymphocytes और मोनोसाइट्स आ जाते हैं। जबकि मोनोसाइट्स और granular leukocytes जिनमें ये है neutrophil और eosinophil और basophil है, ये कहते हैं डेवलप होते हैं माइलॉइड स्टेम सेल्स से। अब myeloid stem cells myeloid tissue में मौजूद होते हैं। माइलॉइड टिश्यू क्या होता है? बोन मैरो कहते हैं। बोन मैरो क्या है? स्पंजी स्ट्रक्चर, ठीक हो गया। जबकि जो lymphocytes हैं ये लिम्फॉइड स्टेम सेल से डेवलप होते हैं। लिम्फॉइड स्टेम सेल्स कहाँ पे मौजूद होते हैं? लिम्फ में, जो कि लिम्फेटिक सिस्टम का एक फ्लूइड। नॉर्मल जो WBC count है वो रेंज करती है 4000 टू 11000 सेल्स पर माइक्रोलीटर ऑफ blood.
फंक्शन क्या है, ये इम्यून सिस्टम में अपना पार्ट अदा करता है, ठीक है, बॉडी को प्रोटेक्ट करता है from infection. These cells circulate करते हैं through your blood stream and tissues to respond to injury और illness by attacking any unknown foreign organism, जिनमें बैक्टीरिया आ जाता है, वायरसेस आ जाते हैं जो कि आपकी बॉडी में एंटर हो जाते हैं तो और डिजीजेज से आपको आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। ग्रैन्युलर leukocytes में पहला है neutrophil. न्यूट्रोफिल्स के जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो स्मॉलर होते हैं, छोटे होते हैं, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं और पेल लाइलिक इन कलर होते हैं, यानी कि पेल पर्पल कलर होता है इसके ग्रैन्यूल्स का। उसके अलावा जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो न्यूट्रोफिलिक होते हैं, यानी कि न्यूट्रल होते हैं, न्यूट्रल लविंग होते हैं। यही वजह है कि जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो ना डोंट स्ट्रांगली अट्रैक्ट आइदर, या वो एसिडिक हो या फिर बेसिक स्टेन हो, वो अट्रैक्ट नहीं होते। अब जो उसका न्यूक्लियस है न्यूट्रोफिल्स के, उसमें टू टू फाइव लोब्स होते हैं जो कि कनेक्ट होते हैं by very thin strands of nuclear material. जैसे जैसे सेल की एज बढ़ती है न्यूक्लियर लोब्स का जो नंबर है वो इंक्रीज करते हैं, ठीक है। यही वजह है कि जो ओल्डर न्यूट्रोफिल्स हैं उनमें सेवरल कई डिफरेंटली शेप्ड न्यूक्लियर लोब्स मौजूद होते हैं। यही वजह है कि हम इनको इनको पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर leukocytes कहते हैं, ठीक है, या फिर पोलिप्स बोलते हैं। पोली का मतलब होता है, पोली का मतलब होता है मैनी, मोर्फो का मतलब होता है शेप, यानी कि बहुत सारी शेप रखने वाले न्यूक्लियर लोब वाले leukocytes, जिन्हें हम पी एम एन बोलते हैं। eosinophils, ये बेसिकली जो इनके ग्रैन्यूल्स होते हैं वो लार्जर होते हैं, यूनिफॉर्मली साइज्ड होते हैं विद इन एन इनो eosinophil, ठीक है। ये स्टेन कर जाते हैं red orange with acidic dyes. जो इनके ग्रैन्यूल्स होते हैं वो डोंट कवर, कवर नहीं करते न्यूक्लियस को या फिर ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करते न्यूक्लियस को। इनके जो न्यूक्लियस होता है उसके दो या फिर तीन लोब्स होते हैं। basophil जो कि तीसरी टाइप है granular_leukocytes की, इनके जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो राउंडेड होते हैं, वेरिएबल साइज होता है, इनके जो साइज है वो ग्रैन्यूल्स को वो वेरी कर रहा होता है, बेसोफिलिक होते हैं और स्टेन कर जाते हैं blue purple with basic dyes. हमने बेसिकली कंपैरिजन करना है eosinophil को basophil के साथ, ठीक है। इसके जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो कॉमनली आमतौर पर जो न्यूक्लियस है उसको ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, ऑब्सक्योर करते हैं, कवर कर जाते हैं, ठीक है। जिसके दो लोब्स होते हैं, ठीक है। eosinophil के ग्रैन्यूल्स जो से होते हैं वो कवर नहीं करते न्यूक्लियस को, जबकि basophil के जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो कवर करते हैं न्यूक्लियस को। agranular_leukocytes, इसमें lymphocyte आ जाता है, जो उसका न्यूक्लियस होता है वो डार्क स्टेन हो जाता है, जो कि राउंडेड होता है और स्लाइटली इंडेंटेड होता है, यानी कि स्लाइटली कर्व होता है। जो साइटोप्लाज्म है वो स्काई ब्लू स्टेन करता है, रिम बनाता है अराउंड दी न्यूक्लियस। lymphocytes को हम क्लासीफाई करते हैं इनटू लार्जर lymphocytes और smaller lymphocytes according to its cell diameter. Large lymphocytes का जो डायामीटर है वो टेन टू फोर्टीन माइक्रोमीटर होता है, जबकि स्मॉल lymphocytes का सिक्स टू नाइन माइक्रोमीटर होता है। lymphocytes का कहता है कि क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है in acute viral infections.
और सम इम्यूनो डेफिशिएंसी डिजीजेज, क्योंकि ये इम्यून सिस्टम में प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है अगेंस्ट डिजीजेज और इन्फेक्शन से आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। मोनोसाइट्स, मोनोसाइट्स का जो न्यूक्लियस है वो किडनी शेप होता है या फिर हॉर्स शो शेप होता है। उसका साइटोप्लाज्म ब्लू ग्रे होता है और फोमी अपीयरेंस मौजूद होती है। blood जो बेसिकली एक चैनल है, एक कॉन्डोइट है फॉर मोनोसाइट्स, जो कि माइग्रेट हो जाते हैं from the blood into the tissues, जहाँ पे जाके जो मोनोसाइट्स हैं टिश्यूज़ में जाके इनलार्ज होते हैं, डिफ्रेंशिएट या फिर डेवलप होते हैं इनटू मैक्रोफेजेस। मैक्रोफेजेस की दो टाइप्स हैं, फिक्स और वेंडरिंग। कुछ जो फिक्स्ड मैक्रोफेजेस होते हैं इसका मतलब होता है वो पार्टिकुलर मखसूस टिश्यूज़ में जाके रिसाइड हो जाते हैं, ठीक है, फिक्स हो जाते हैं। Examples alveolar macrophages in the lungs और मैक्रोफेजेस इन दी स्प्लीन। दूसरे वेंडरिंग मैक्रोफेजेस जो कि रूम करते हैं, मूव अराउंड होते हैं अराउंड दी टिश्यूज और गैदर हो जाते हैं at the sites of infection और इन्फ्लेमेशन, और ये भी आपके इम्यून सिस्टम में पार्टिसिपेट करते हैं और इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन से प्रोटेक्ट करते हैं। ये आप देख सकते हैं ग्रैन्यूलोसाइट्स और ए ग्रैन्यूलोसाइट्स, इनमें दो टाइप्स हैं, ग्रैन्यूलोसाइट्स में थ्री टाइप्स है, सॉरी, न्यूट्रोफिल्स, eosinophil, basophil. अब देख सकते हैं इसके न्यूक्लियस के तीन लोब्स हैं जो कि आपस में कनेक्टेड हैं by a thin strands of the nuclear material. या देख सकते हैं दो लोब्स हैं, या आप ग्रैन्यूल्स देख सकते हैं, वेसिकल्स जो कि सीड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ग्रैन्यूल्स। इस यहाँ देखें आप एक ग्रैन्यूलोसाइट्स में आपको ग्रैन्यूल्स नज़र नहीं आ रहे, ओके, देख सकते हैं, ठीक है। अब लोब्स आप देख सकते हैं, ठीक है, इसका लोब देख सकते हैं थोड़ा बड़ा है। जो monocyte का जो न्यूक्लियस है वो थोड़ा सा किडनी शेप होता है या फिर हॉर्स शू शेप है। बैक्टीरिया के खिलाफ फाइट करता है, वायरसेस के खिलाफ, फंजाई के खिलाफ, ठीक है। ये भी जो है वो प्रोड्यूस करता है इम्यून रिस्पॉन्सिव lymphocytes, आप देख सकते हैं। platelets जिन्हें हम thrombocytes बोलते हैं, इसका एक पूरे फॉर्मेशन का एक सीरीज ऑफ साइकिल है जिसको हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। थ्रोम्बोपोइटिन एक हार्मोन है, इसके इन्फ्लुएंस में जो माइलॉइड स्टेम सेल्स हैं वो डेवलप हो जाते हैं into megakaryocyte colony forming units, जो कि फर्दर डेवलप हो जाता है इनटू प्रीकर्सर सेल्स जिन्हें हम मेगाकैरियोब्लास्ट बोलते हैं। अब जो मेगाकैरियोब्लास्ट है वो फर्दर ट्रांसफॉर्म हो जाता है इनटू मेगाकैरियोसाइट्स, ठीक है। मेगाकैरियोसाइट्स क्या होते हैं? ह्यूज सेल्स होते हैं जो कि स्प्लिट होते हैं इनटू फ्रेगमेंट्स 2000 टू 3000। अब ईच सेल फ्रेगमेंट को हम क्या कहते हैं? platelets या फिर थ्रोम्बोसाइट बोलते हैं, जो कि इनक्लोज होता है by a piece of the cell membrane, ठीक है। प्लेटलेट बेसिकली एक सेल फ्रेगमेंट है, किसका? मेगाकैरियोसाइट का। मेगाकैरियोसाइट क्या होता है? ह्यूज सेल्स होते हैं जो कि स्प्लिट होते हैं। अब जो platelets होते हैं वो फर्दर ब्रेक ऑफ होते हैं, किससे होते हैं? मेगाकैरियोसाइट से इन रेड बोन मैरो। मैंने बताया था जो बोन मैरो है वो बेसिकली क्या है कि माइलॉइड टिश्यू है। बोन मैरो में ही जो मोस्टली जो blood सेल्स की फॉर्मेशन होती है, इस फॉर्मेशन को हम होमोपोइसिस बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो platelets है वो blood सर्कुलेशन में एंटर हो जाते हैं। platelets के नोट में क्या है कि बेसिकली बिटवीन इसकी जो रेंज है वो 1.5 टू 4 लाख तक होती है, ठीक है, in each microlitre of blood. Platelets जो से होते हैं वो इरेगुलरली डिस्क शेप होते हैं, 2 टू 4 माइक्रोमीटर इन डायमीटर होते हैं और एग्जिबिट करते हैं मैनी वेसिकल्स, ठीक है, ये भी वेसिकल्स को एग्जिबिट करते हैं, लेकिन platelets में न्यूक्लियस नहीं होता। आरबीसीज में भी न्यूक्लियस नहीं होता, platelets में भी न्यूक्लियस नहीं होता। उसके अलावा platelets कहता है कि सीरीज ऑफ केमिकल रिएक्शंस को इनिशिएट करवा सकता है, स्टार्ट करवा सकता है, ठीक है, दैट कल्मिनेट्स या फिर climax in the formation of a network of insoluble protein threads called fibrin. Fibrin basically protein thread है जो कि इनसोल्यूबल होती है, जो कि blood क्लोट का मेजर कंपोनेंट है, ठीक है। blood क्लोट बेसिकली क्या होता है कि एक जेल लाइक मैस है जिसमें फाइब्रिन थ्रेड मौजूद होते हैं, ठीक है, platelets होते हैं और अदर blood सेल्स भी मौजूद या फिर ट्रैप हो सकते हैं, ठीक है। blood क्लोट बेसिकली क्यों होता है? ब्लीडिंग को रोकने के लिए blood क्लोट होता है ताकि ब्लीडिंग को कम से कम किया जा सके और उसको कंट्रोल किया जा सके। आज के लिए इतना, मुझे दीजिए इजाज़त। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।